हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari Success ke में। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो history honours के फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर टू के लिए है, यानी सी सी टू के लिए है। दोस्तों, मैं आपको previous year question भी दिखाऊंगा, साथ ही साथ कौन सा क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है जो हर साल आता है वो important question भी बताऊंगा। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं हम लोग previous year के साथ, और बीच में मैं बता दूंगा कि कौन सा important question है, तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखना है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट एक ठो ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, ये देखिए, ये है 2020 का previous year question है, और वो भी सी सी टू का। सी सी वन पहले ही अपलोड कर दिया गया है, तो आप लोग पहले देख सकते हैं इसको। तो वो भी तीन घंटा का एग्ज़ाम था, सेवेंटी मार्क्स का, ठीक है। तो उसमें क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया था वो हम लोग देखेंगे। तो उससे पहले हम लोग पहले देख ही लेते हैं कि important question क्या है और कौन-कौन सा एग्ज़ाम में आ सकता है या फिर बनता है, ठीक है। दोस्तों, मैं पहले ही बता देता हूँ कि जो आपका सी सी टू का जो पेपर है उसमें सबसे important question है फ्रांस की क्रांति। फ्रांस की क्रांति में आपको क्या पढ़ना है ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप लोग फ्रांस का क्रांति पढ़ेंगे तो उसका कारण पढ़िएगा, फ्रांस की क्रांति का क्या कारण थे। उसमें आप लोग सामाजिक कारण, राजनीतिक कारण, आर्थिक कारण, सभी प्रकार के कारण को भी बताइएगा। यानी सबसे जो पहला important question हो जाएगा वो हो जाएगा फ्रांस की क्रांति। दूसरा आपको यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है फ्रांस की क्रांति में दार्शनिकों का योगदान। Very very important, very very important. दोस्तों, अगर आप लोग ये, ये सब कवर नहीं करते हैं तो बुरी तरह फंस जाएंगे, ठीक है। इसलिए ये दो ठो टॉपिक आप लोग हंड्रेड परसेंट कवर कीजिएगा, फ्रांस की क्रांति के कारण और दार्शनिकों का योगदान। फिर जो दूसरा टॉपिक हो जाएगा वो नेपोलियन बोनापार्ट से है। तो नेपोलियन बोनापार्ट से आपका जो important question रहेगा उनके उदय का कारण, यानी नेपोलियन बोनापार्ट के उदय का क्या कारण थे, वो किन परिस्थितियों में अपने आप को मतलब यूरोप की राजनीति में लाया था, वो एक important question है। दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा नेपोलियन बोनापार्ट का जो पतन हुआ था वो किस कारण से हुआ था और वह क्या-क्या कारण थे उनके पतन में, ठीक है। तो ये दोनों टॉपिक आपको बहुत ही अच्छी तरह से करना है। फिर दोस्तों, इसमें आपका एक important टॉपिक है वियना कांग्रेस। दोस्तों, वियना कांग्रेस जो अठारह सौ पंद्रह में हुआ था, उसका क्या कारण था, क्या महत्व था, क्या परिणाम निकला, उसको पूरा का पूरा डिटेल्स में पढ़ना है। दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन के लिए नहीं है। इसमें आपका शॉर्ट क्वेश्चन अगर आप पूरा अच्छा ध्यान से पढ़ लेते हैं तो इसमें आपका ऑब्जेक्टिव, और मैं बाद में बताऊंगा कि आपको ऑब्जेक्टिव में भी कौन-कौन सा टॉपिक पढ़ना है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। तो इसमें वियना कांग्रेस भी आपको पढ़ लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो को क्रांति आता है, एक है 1830 की क्रांति, एक है 1848 की क्रांति। दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, इसका परिणाम और कारण वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी। तो आप ये सब टॉपिक कवर कीजिए। उसके बाद दोस्तों आता है very very super important topic आता है इटली का एकीकरण या फिर जर्मनी का एकीकरण। दोनों में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट, और वो भी लॉन्ग क्वेश्चन में आप जरूर कवर कर लीजिएगा, ठीक है। इटली का एकीकरण या फिर जर्मनी का एकीकरण। तो ये होता क्या है, अल्टरनेटिव देता है। इस साल अगर इटली का एकीकरण देता है तो अगला साल देता है जर्मनी का एकीकरण, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि इस साल क्या दिया था तो हम लोग के लिए क्या इंपॉर्टेंट बन सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर और एक क्वेश्चन बनता है, मेटरनिक प्रणाली पर प्रकाश डाले। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन भी हर साल आता है। किस साल अगर ऑब्जेक्ट शॉर्ट क्वेश्चन में आया तो किसी साल लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। तो मेटरनिक मेटरनिक प्रणाली भी आपका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है यूरोप व्यवस्था। दोस्तों यूरोप व्यवस्था जो हम लोग का सी सी टू का पेपर है वो यूरोप का ऊपर है, ठीक है। तो यूरोप में बहुत सारे क्रांति का दौर था और क्रांति के बाद जो यूरोप का स्थिति कैसा था वो इस क्वेश्चन में बताना है, ठीक है। फिर दोस्तों मैं बताता हूँ कि आपको किन किन व्यक्तियों का आपको जीवनी और उनका डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ प्लेस आपको जान लेना है, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले है मॉन्टेस्क्यू, वो कौन थे, एक दार्शनिक थे। उसके बाद रूसो, वाल्टेरो, मोजिनी, काबूर, गेरीवाल्डी, जो बिस्मार्क और मेटरनिक, इन सभी के आपको डेट ऑफ बर्थ, उतना दिन का कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन साल आप ज़रूर याद रखिएगा। उसके बाद उनका जो क्या-क्या अचीवमेंट था उसको भी याद कीजिएगा और उनका मृत्यु, ठीक है। तो ये सब अगर कवर कर लेंगे तो आपका ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो गेरीवाल्डी, बिस्मार्क और मोजिनी है, इनका लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप लोग इसको भी देख लीजिएगा एक बार, ठीक है दोस्तों। उसके बाद मैं बताता हूँ कि एमसीक्यू कहाँ से आता है। दोस्तों ये सब कोई नहीं बताता है, इसलिए आप लोग ज़रूर से ज़रूर इसको कवर कर लीजिएगा, ठीक है। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक ठो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं पहले बता देता हूँ दोस्तों, सबसे जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो है क्रांति से। दोस्तों कोई भी क्रांति हो तो उसका डेट आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि हम लोग हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं और हिस्ट्री में सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है डेट। तो डेट एक, एक बार हंड्रेड परसेंट आपको याद कर लेना ही है। उसके बाद क्या है, शासनकाल। आपको पूछ देगा कि मेटरनिक ने कौन से टाइम में यूरोप की राजनीति पर शासन किया, तो आप क्या बताएंगे। तो इसलिए कोई भी शासक हो उसका जो शासनकाल है उसको आपको याद रहना है, ठीक है। उसके बाद है सम्मेलन। तो दोस्तों सम्मेलन को आपको याद करना है। सम्मेलन मतलब मान, मान लो आपको पूछे कि वियना कांग्रेस किस वर्ष हुआ है, तो आपको याद रहेगा तब ना बताएंगे 1815। तो उस तरह से जितने भी उस टाइम में कुछ सम्मेलन हुआ है तो आपको सम्मेलन को याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है पुस्तक। दोस्तों आपको अगर विश्वास नहीं है तो मैं यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बता सकता हूँ कि एक तो पुस्तक से आपको सवाल जरूर पूछेगा। तो पुस्तक में भी आपको ये जो दार्शनिक है उस दार्शनिकों का पुस्तक को आपको हंड्रेड परसेंट याद होना चाहिए। सोशल कॉन्टैक्ट, रिपब्लिक, कई तरह के पुस्तक है जो हर साल पूछा जाता है, ठीक है। तो पुस्तक को भी कवर कर लेना है। उसके बाद अध्यक्षता, अध्यक्षता में मतलब, मतलब बोल देगा कि वो जो सम्मेलन हुआ था उसका अध्यक्षता किसने किया था, उसके हेड कौन थे, तो उस तरह के सवाल भी एमसीक्यू में पूछा जाता है। और लास्ट है दोस्तों स्थापना। स्थापना से भी सवाल बना है तो स्थापना को भी एक बार पूरा ध्यान से देख लीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको एमसीक्यू का ऊपर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपको थोड़ा-थोड़ा करके एमसीक्यू कवर करवा दूंगा, ठीक है। तो लेकिन इसमें आपको कमेंट करना है, ठीक है। तो दोस्तों पहले हम लोग देख लेते हैं कि उस साल क्वेश्चन कैसे बना था। तो हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन क्या था, कैसा था, आप देखो देखिए, फ्रांस की राज क्रांति किस शासन के शासनकाल में हुआ था। तो दोस्तों शासनकाल से संबंधित है, तो ऐसे ही टॉपिक आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसमें पूछा है नेक्स्ट जो हम लोग का क्वेश्चन है, आधुनिक फ्रांस की निर्माता किसे कहा जाता है। उसके बाद है इटली के एकीकरण में बाध्य कौन था, नाजीवाद की स्थापना किस वर्ष हुआ था। उसके बाद हिटली, हिटलर की आत्मकथा का क्या नाम है, मतलब पुस्तक से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद सत्य सत्य है, तो आप लोग एक बार देख लीजिए इसको भी, ठीक है। उसके बाद हम लोग लॉन्ग क्वेश्चन को देखेंगे। उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। लॉन्ग क्वेश्चन में क्या इंपॉर्टेंट है आप लोग खुद देख लीजिए। दोस्तों इसमें पूछा गया है फ्रांस की क्रांति में दार्शनिकों का पक्ष, यानी दार्शनिकों का क्या योगदान था। उसके बाद है नेपोलियन का विदेश नीति, ठीक है। उसके बाद है वियना कांग्रेस की क्या संस्थाएं थी। उसके बाद मेटरनिक पद्धति, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद फिर पूछा गया था कि इटली के एकीकरण के मार्ग में बाध्य बाध्यों का चर्चा करें, क्या क्या बाध्य थे, ठीक है। उसके बाद है 1848 की क्रांति। 1848 की क्रांति आपको शॉर्ट में भी पूछा जा सकता है और लॉन्ग में भी पूछा जा सकता है, तो दोनों के दोनों क्रांति को आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट है ये दोनों टॉपिक था, आप उसको भी देख लीजिएगा, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप आप लोग खुद जानते हैं कि क्वेश्चन ज़्यादा रहता है, लेकिन आपको बनाना उतना ही है, ठीक है। उसके बाद क्या है देख लीजिएगा, क्वेश्चन तो बहुत सारा रहता है, लेकिन आपको दो ठो ही बनाना है। दोस्तों इतने सारे अगर आप टॉपिक कवर कर लेते हैं तो उसके बाद आपको और टॉपिक ढूंढने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसके बाद क्या है देखिए, क्वेश्चन है लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया था, फ्रांस की राज क्रांति में दार्शनिकों का भूमिका पर प्रकाश डाले। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो आप उसको जरूर पढ़िएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो था नेपोलियन के पतन के का, क्या कारण थे, ठीक है, तो नेपोलियन के पतन के कारण भी पूछा गया था। उसके बाद है जर्मनी के एकीकरण, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क द्वारा किए गए प्रयासों का वर्णन करें, ठीक है, तो जर्मनी का एकीकरण भी पूछा गया। तो, तो इस साल आपको बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है इटली का एकीकरण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इटली का एकीकरण कीजिएगा और साथ ही साथ आपको जर्मनी का एकीकरण भी थोड़ा बहुत पढ़ लेना है, क्योंकि एग्जाम का कुछ ठीक नहीं है। अगर इस बार भी अगर जर्मनी का एकीकरण पूछ दिया तो आप लोग टेंशन में पड़ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद था मेटरनिक व्यवस्था के गुण और दोषों का वर्णन करें। तो ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक था। आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और अगर दोस्तों आपको कुछ हेल्प हुआ है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अपने कॉलेज के चैनलों में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, कॉलेज के ग्रुप में शेयर कर दीजिए। और अगर आपको एमसीक्यू का वीडियो चाहिए तो भी कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।